Hey everyone, I hope you guys are doing absolutely great. So guys, title देख के और थंबनेल देख के आज की वीडियो के बारे में तो आपको समझ आ गई होगी कि आज हम बात करने जा रहे हैं अपकमिंग suzuki hayabusa के बारे में। जी हाँ गाइस, सुजुकी की जो सुजुकी ने अपनी जो hayabusa है उसके जो पेटेंट फाइल करे हैं उसकी काफ़ी सारी इमेजेस मिली हैं और अगर मैं बोलूँ तो चेंजेस भी काफ़ी ज़्यादा हैं। सो क्या चेंजेस हैं और हम किस बारे में बात कर रहे हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो हम बात करने हैं suzuki hayabusa के बारे में। काफी सारे लोगों के दिमाग में क्वेश्चंस चल रहे हैं कि भाई एक्चुअल में suzuki hayabusa 2021 मिड 2022 जब भी आएगी कैसी आएगी, क्या होगा, क्या नया आएगा उसके अंदर। सो, आज हम काफी सारी चीजें कवर करने वाले हैं क्योंकि जो सुजुकी ने आपके पेटेंट फाइल करा है, जो चीजों के बारे में उसने उसके अंदर डिस्कस करा है, जो इमेजेस पेटेंट के लिए डाली हैं उसके अंदर एक एक चीज समझाई गई है, तो आज हम सारी की सारी उसी के बारे में ही बात करने जा रहे हैं। सो गाइस, अगर हम यहाँ पे suzuki hayabusa के बारे में बात करें तो 2008 में एक्चुअल में कंपनी ने अपनी जो बाइक है उसको चेंज करा था। बिल्कुल एक कहते हैं ना, पहले थोड़ी ब्रॉड थी, बड़ी थी, बट उसके बाद थोड़ी उन्होंने स्पोर्टी कर दी, मोर एरोडायनामिक्स कर दिया, बट 2020 तक कंपनी सिर्फ और सिर्फ कलर चेंज करती रही। और अगर इंप्रूवमेंट की बात करूं तो 2013 में जाके कंपनी लेकर आई थी उसके अंदर एबीएस ब्रेकिंग, जो कि ज्यादा जरूरी हो गई थी। यार 300 की स्पीड पे बगैर एबीएस लिटरली वो तो कमाल की बात है भाई, ये थोड़ा सा रिस्की मामला हो जाता था। सो वो एबीएस आना भी बहुत ज्यादा जरूरी था। But as as technology increases, जो आपकी टेक्नोलॉजी है वो एडवांस होती जा रही है, हर चीज एडवांस होती जा रही है, तो उसके हिसाब से वो बाइक उतनी एडवांस नहीं थी। प्लस अब company all over world, company क्या मतलब ऑल ओवर वर्ल्ड जितनी भी हैं उन्होंने बी एस फोर के ऊपर प्रॉब्लम कर दिया एंड अभी कंपनी के पास बी एस फोर से ऊपर कुछ इंजन नहीं था, so they stop the production and हर जगह पे इस टाइम suzuki hayabusa जो है वो बिकनी बंद हो गई है। क्योंकि अब बात आती है क्योंकि जो कि अभी इनके ऊपर चल रहा है, क्योंकि अब कंपनी जो है वो बी एस फाइव के नॉर्म्स के हिसाब से आ, उन्होंने अपना पेटेंट फाइल कर दिया है। एंड आ, अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो बी एस फाइव नॉर्म के हिसाब से अब 2020 एंड मोस्टली या 21 फर्स्ट we first quarter के अंदर आप कह सकते हो ऑफिशियल रिलीज जो हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी suzuki hayabusa. सो गाइज, अगर हम यहाँ पे सबसे पहले अपडेट की बात करें तो सबसे पहला अपडेट जो अभी तक इसके बारे में पूरा कंफर्मेशन नहीं है, बट जो सबसे पहला अपडेट आ रहा है that is about 100 CC आपको इंजन अपग्रेड किया जा रहा है। पहले जो आपका इंजन आता था वो आता था आपका 1340 सीसी का, बट अब जो है आ, इसका इंजन बढ़ा के 1440 कर दिया जा रहा है because of the stricter norms. अगर मैं बोलूं कि यार नॉर्म्स थोड़े ज्यादा स्ट्रिक्ट हो गए हैं और आ, अगर उनको उन एमिशन नॉर्म्स के हिसाब से चलना है तो यार ऑब्वियसली बात है फिर बाइक की बीएचपी वगैरह सब कुछ कम हो जाएगी, कैटलिक कन्वर्टर वगैरह बड़ा हो गया, सब कुछ बड़ा हो गया उसका।
तो अब अगर उनको उसी जगह, सेम उसी जगह suzuki hayabusa की पावर रखनी है तो एटलीस्ट 100 सीसी इंजन कैपेसिटी है जो बढ़ानी पड़ेगी। आपको इसमें ज्यादा बेटर बीएचपी भी मिल सकती है, ज्यादा बेटर टॉर्क भी हो सकता है। सो गाइस नेक्स्ट जो अपडेट आपको इसके अंदर मिलता है वो मिलता है नया चेसिस और नया फ्रेम। सो दोनों चीजें अब कंपनी नई लेकर आ रही है, पहले से ज्यादा हल्का होगा, पहले से ज्यादा स्लिमर होगा। तो आप ये सोच सकते हो कि यार पहले से ज्यादा स्पोर्टी होने वाली है आपकी suzuki hayabusa. एंड अगर मैं यहाँ पे और एक बात करूं तो यार at least at least I am quite satisfied with it कि आपको इसके अंदर four is to two is to two का ही एग्जॉस्ट सिस्टम मिल रहा है, क्योंकि पहले जो लीक्ड इमेजेस कह सकते हैं, मतलब ऐसी बनी हुई थी, जैसे ये वाली इमेज है, ये भी किसी ने रेंडर ही करी है जो आपने थंबनेल में देखी है। बट ये जो लीक्ड इमेज, पेटेंट इमेजेस आई हैं, इसके अंदर साफ साफ दिख रहा है कि four is to two is to two का ही एग्जॉस्ट सिस्टम लगा हुआ है। यार एक suzuki hayabusa जब तक दो साइलेंसर नहीं होते ना, अभी मैंने पीछे भी रिसेंटली एक video डाली जिसके अंदर मैक्स की हायाबूसा थी, suzuki hayabusa जो उसकी लगी हुई थी, उसमें four is to two is to one का फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगा हुआ था। एंड पीपल वर सेइंग भाई ये तो नकली है, ये तो नकली है, ये तो नकली है। ऐसा नहीं होता भाई, वो नकली नहीं है। But at least this is really good कि आपको अभी भी four is to two is to two का ही एग्जॉस्ट सिस्टम मिल रहा है। So guys what are you expecting? I am expecting कि यार पहले के पहले से ज्यादा एरोडायनामिक्स मिलेगा आपको बाइक के अंदर, पहले से ज्यादा बाइक ज्यादा स्पोर्टी होगी अगर हम बोलें। वेट वाइज ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मेरे हिसाब से कुछ हद तक वेट डाउन होगा, क्योंकि इसका फ्रेम चेसेस वगैरह हर एक को लाइट करा जाएगा आ, मुझे लगता है। और एक्सपेक्टेड ये है कि भाई 100 सीसी का इंजन कैपेसिटी जो है वो बढ़ाया जाएगा, which will produce more torque and more BHP। So आपको पहले के मुकाबले मेरे हिसाब से ज्यादा पावर और टॉर्क जो है वो मिलने वाला है। सो गाइज I hope आपको video पसंद आई हो। आ, जितना अपडेट अभी ये है तो उतना आप लोगों को बता दिया। जैसे ही इसका और अपडेट आता है, जैसे ही इसके बारे में कुछ और पता चलता है, वैसे ही फिर हम एक और video आपको नेक्स्ट करके इसकी देंगे। सो गाइज I hope आपको video पसंद आई। video पसंद आई तो video को LIKE करें, SHARE करें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें। Take care, God bless, bye bye.
SUBSCRIBE to the channel for good content and press the bell icon so you never miss a video from Born Creator.